सर्वज्ञ Shri Chakradhar Swami की जय। आबाइसा माता से संबंधित लीला वीडियो नंबर पंद्रह। उधमपुर से हम बोल रहे हैं, रिकॉर्डिंग चल रही है ये, आज है ट्वेंटी अट्ठाईस फरवरी की रिकॉर्डिंग है ये। अब लीला करते हैं पूर्वा। फाइव नाइन ज़ीरो जालना की ये लीला है। वाय नायक का बेटी स्थिति नामकरण। अब ये वाय नायक जो हैं, ये हैं महादाइसा के पिताजी, यानी नागदेव आचार्य जी के चाचा जी, आबाइसा माता के देवर, उमाईसा के चाचा जी। नागदेव भट्ट और उमाईसा भाई बहन सके थे, उनकी माता आबाइसा थी और महादाइस और उनके अबाइसा के देवर यानी वाय नायक और देवर की बेटी यानी रूपाइसा। महादाइसा का एक्चुअल में नाम रुमाइसा है, रूपाइसा है और उनका प्रसिद्ध प्रसादिक नाम श्री चक्र महाराज वो डाला है, वो महादाइसा है। वाय नायक उमाईसा सी बेटावया रावस गावी होनी हिवरलिए तिकव नायकाच्या वाड्यासी आले। हाँ, यहाँ पे कंफर्म हो गया है कि जो दादोस पिछली लीला में गए थे वो जालना में ही तिकव नायक रहते थे। ठीक है जी। तो वो तिकव नायक को मिलने के लिए अबाइसा और उमाईसा वहाँ गए थे जालना में। तो वहाँ दादोस की बेट, दादोस तिवकना के घर गए, श्री चक्र महाराज वनदेव गए थे। तो यानी पिछली जो मुलाकात है वहाँ दादोस अपने गांव नहीं गए, जालना के अंदर के ही वो मुलाकात हुई अबाइसा अबाइसा की। अब यहाँ पर देखते हैं, यहाँ से सिद्ध हो गया कि तिकव नायक जालना, जालना में रहते थे। वाय नायक उमाईसा से बेटा आव्या रावस गावी होनी हिवरलिए तिकव नायकाच्या वाड्यासी आले। वाय नायक उमाईसा को मिलने के लिए रावस गांव से जालना में तिकव नायक के वाड़े में आए। उमाईसे वाय नायकाचे पाय धोत होती। उमाईसा जो उनकी भाई की बेटी थी वो उनके पांव धो रही थी। एको पाव धुतला, एक पांव उनका धोया। एको धोआव्या से एक अभी पांव धोना था। तेतुला मानी वाय नायक के म्हणितले। उतने में मायन वाय नायक ने पूछा, आप ऐसे देखो ना, अब ऐसा दिखाई नहीं दे रही, कहाँ है? वो तिकव नायक के घर आए थे तुम लोग। उमाईसी म्हणितले, उमाईसा ने कहा, रुपयाचे गुरु श्री चांगदेव राउल गोसावी आले असती। रूपाईसा के गुरु श्री चांगदेव राउल गोसावी आए हुए हैं। किसके गुरु? रुपयाचे गुरु, रूपाईसा के गुरु दादोस और श्री चांगदेव राउल गोसावी आले आए हुए हैं। दो बात बोले, क्योंकि श्री चक्रधर महाराज रूपाईसा के गुरु जी नहीं थे, गुरु उनके दादोस थे।
हाँ, वो सारी जिंदगी दादोस की बात मानती रही। आखिर में जाके जब बेलापुर में श्री चक्रधर महाराज जाने लगे ना, तब उसने श्री चक्रधर महाराज जी को समर्पण किया। सारी जिंदगी दादोस उसको अलग करते रहे। रुपयाचे गुरु श्री चांगदेव राउल गोसावी आले असती। रुपाईसा के गुरु और श्री चांगदेव राउल आए हुए हैं। तेथ गेली असे, वहां पर अबाईसा गई है। नाम श्रवण झाले आणि तैसेची स्थिति झाली। नाम श्रवण किया और वैसे ही उन्हें स्थिति हो गई। आणि वायनायक म्हटले, और वायनायक ने कहा, रुपयाचे गुरु श्री चांगदेव राउल आले असती, कवनी ठाई आले असती, उमाईसी म्हणतले ना राजमठी असती आणि पाय धुते असती तो पाऊ असुडला आणि तैसेची ते निघाले। और वैसे ही वो वहां से निकल गए। अब इसका दूसरा जो हम अर्थ निकालते हैं वो ऐसा है कि उमाईसा को कुछ ज़्यादा मालूम नहीं है, भोली है। उसने क्या बोला कि रुपाईसा के गुरु श्री चांगदेव राउल, उसने ये नहीं कहा दादोस। उसके कहने का भाव क्या लग रहा है मुझे उपाईसा का यहाँ पर कि और उसने कहा, जैसे भोली वाली लड़कियां होती हैं उन्हें डरती हैं अपने चाचा से, बड़े लोगों से, पुराने ज़माने में अभी भी डरती हैं, कि रुपाईसा के गुरु श्री चांगदेव राउल आए हैं। उसने ऐसा बोल दिया। बट मैंने जो पहले बात बोली सत्य वही थी कि वो एक्चुअल में दादोस के साथ थी, उसकी बात मानती थी और श्री चक्रधर महाराज जी को सेकेंडरी समझती थी। वो कहती थी ये मेरे गुरु के गुरु हैं। यहां पर उसने क्या बोल दिया कि रुपाईसा के गुरु। से कई बार हम ऐसे बोल देते हैं, बोलने का मालूम नहीं होता, उन्हें मालूम भी नहीं होता हमें ऐसा। वैसे ही उसने बोल दिया रुपाईसा के गुरु श्री चांगदेव राउल आए हैं, वहां पर अबाईसा गई है। वो ऐसा सुनते ही उसने कहा रुपाईसा के गुरु श्री चांगदेव राउल है, मेरी बेटी के गुरु आए हैं। क्या फीलिंग है बाप की, मेरी बेटी के गुरु आए हैं, मैं उनके दर्शनों के लिए जाऊंगा नहीं। यहाँ कितनी फीलिंग है, वर्ड्स चाहे उसने कैसे भी बोले हों, पर बाय डिफॉल्ट भी अगर वो बोल गई, बाय मिस्टेक भी बोल गई, तो अभी उसके बाय नायक को लगा मेरी बेटी रुपाईसा के गुरु आए हैं। कवनी ठाई अलसी, कहाँ आए हैं मेरी बेटी के गुरु? अब आयसा ने कहा राजमठ में आए हैं। कितनी सुंदर बात, गलती होनी चाहिए ऐसी। हमारे में भी कहीं जाते हैं तो बच्चों को हमने ना, नाम उपदेश उपदेश दिया हुआ है, नाम दिया हुआ है, तो उनके माताओं को लगता है कि चल हमारे बच्चों के गुरुजी आए हैं, उन्हें मिलने चलते हैं। माँ बाप को बड़ा होता है कि चलो हमारे बच्चे जो होते हैं, माता पिता पहले गुरु हैं, उसके बाद तीसरा कोई है तो वो गुरु है, चाहे वो स्कूल का टीचर हो, आपको दुनिया के कॉलेज का टीचर हो, यानी ए बी सी सिखाता हो, वन टू सिखाता हो, या आपको धर्म की शिक्षा देता हो, गुरु तो गुरु ही है, यानी आपको ज्ञान दे रहा है।
ठीक है जी। तो गुरुजी बोलते हैं पुराने छोटे शहरों में, स्कूलों में टीचर को गुरुजी बोलते हैं। और यहाँ पे हमारे को जब गुरु शब्द आता है तो हम बेसिकली एक महात्मा की पिक्चर देखते हैं, इमेज देखते हैं, कोई साधु देखते हैं कि वही गुरु हो सकता है। उसको कहते हैं आध्यात्मिक गुरु। तो there is a difference, दोनों में डिफरेंस है थोड़ा सा। तो जो भी ज्ञान दे उसे रास्ता दिखाए हमें, वो गुरु होता है। चाहे वो हमें एक कोई हमें कपड़ा भाजी गुरु माना हुआ, चाहे हमें बाजी कपड़ा रोटी बनानी सिखा रहा है, लकड़ी का काम करना सिखा रहा है, स्कूटर की रिपेयर सिखा रहा है, कार की रिपेयरिंग सिखा रहा है, बिल्डिंग बनाना सिखा रहा है, सब गुरु ही होते हैं। और ईश्वर धर्म के अंदर जो अधिकरण है वो गुरु भी है और अधिकरण भी है, वो गुरु भी है और निमित्त भी है। मैं आज यहाँ पे थोड़ा सा ये बोलना चाहूँगा, मेरे बहुत ही ये सहलों से मेरे अंदर एक चीज़ चल रही है कि गुरु और निमित्त में क्या फ़र्क है। गुरु सब ज्ञान देगा, कोई भी ध्यान देगा, प्रपंचिक ज्ञान देगा, वो गुरु है। और दुनियादारी का जो ज्ञान देगा वो भी गुरु है। पर ब्रह्म विद्या शास्त्र या ईश्वर के रास्ते पे कोई लेके जाएगा तो उसे निमित्त कहते हैं। हाँ जी, निमित्त मानीजिए, दो चीजें अलग अलग हैं, याद रखिए। इसकी टीका जब हमने पढ़ी निमित्त मानीजिए की, तो उसमें स्पष्ट आया है कि ये क्या हो रहा है, कलर चेंज हो रहा है, ओके गुड। उसमें स्पष्ट आया है कि ईश्वर के स्थान करवाने वाला, ईश्वर के प्रसाद करवाने वाला, ईश्वर की देव पूजा कर, ईश्वर के देव पूजा कराने वाला, ईश्वर के बारे में ज्ञान देने वाला, ईश्वर के बारे में तुम्हें रास्ता दिखाने वाला, जो भी है वो तुम्हारा निमित्त है। हाँ जी, निमित्त मानीजिए। ईश्वर के तुम्हें लगाने वाला भी निमित्त है, गुरु नहीं है वो, याद रखिए। गुरु आपको कर्मराटी के अंदर ज्ञान देने वाला मिलेगा, जो ज्ञान देगा आपका टीचर होगा उसे गुरु कहेंगे। ईश्वर धर्म में आपका लिए वो गुरु नहीं है, वो निमित्त है। अब आते हैं, क्या ईश्वर धर्म में गुरु नहीं है? अब मैं हूं जैसे, तो मैं आपको अगर संसारिक बातें या करो या व्यवहारिक बातें, संसारिक बोले तो व्यवहारिक बातें भी अगर बताता हूं जिनका ईश्वर प्राप्ति में कोई रोल नहीं है, तो मैं आपका गुरु भी हो गया एक प्रकार से। व्यवहारिक बातें सिखाना, आपको एजुकेशन के बारे में बताना, सिस्टम के बारे में बताना, कंस्ट्रक्शन के बारे में नॉलेज देना, या जस्ट या वकाल एलएलबी लॉ के बारे में वहाँ पे डिस्कशन करना, कुछ नॉलेज शेयर करता हूँ, तो वहाँ पे मैं धर्म के लिए निमित्त नहीं हूँ, वहाँ मैं कर्म के लिए हूँ आपका गाइडेंस, तो वहाँ मैं गुरु बन गया। और जब मैं ईश्वर धर्म बताऊँगा तो मैं निमित्त हो जाऊँगा। तो देवराहटी में दोनों है, पर कर्मराटी में सिर्फ गुरु है, निमित्त नहीं है।
यस, करुणाटी में जो जीव है वो सिर्फ गुरु है, वो निमित्त नहीं बन सकता, कोई करुणाटी व्यवहारिक ज्ञान देने वाला। और अगर आपको यहाँ पर जो है, चाहे वासनिक ही क्यों ना हो यहाँ का, चाहे नामधारक ही क्यों ना हो ईश्वर धर्म का, अगर वो आपको ईश्वर धर्म में लेके जा रहा है तो उसको निमित्त बोलना है। हाँ जी, उसको क्या बोलना है? निमित्त बोलना है। वो आपका निमित्त है इस धर्म में लगाने वाला। आपको वो धर्म में लगा रहा है तो वो आपका निमित्त है। तो this is difference between guru and निमित्त। इसके आगे बहुत सुंदर सी डिस्कशंस और भी हो सकती हैं, बट शॉर्ट में जो डिटेल है मैंने आपको बता ही दिया है कि मोटा मोटा डिफरेंस ऐसा है। इसको अच्छी तरह से याद कर लीजिए। मेरे पास ऐसे बहुत से पॉइंट्स हैं जो डिफरेंस हैं व्यवहारिक के और व्यवहारिक ज्ञान के और ईश्वर धर्म के। अनुसरला और सन्यासी, ये भी दो शब्द अलग अलग हैं। दंडवत प्रणाम। आबाइसा माता से संबंधित लीला नंबर पंद्रह यहाँ संपूर्ण होती है। दंडवत प्रणाम, दंडवत प्रणाम, दंडवत प्रणाम।